Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं rectangular components of a vector in three dimensions. तो बेसिकली स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने पढ़े थे कि रेक्टेंगुलर रिजोल्यूशन या फिर ऑर्थोगोनल रिजोल्यूशन किसी एक vector के टू डायमेंशन में कैसे होते हैं। तो आज उसी का एक एडवांस फॉर्म यानी कि थ्री डायमेंशन में एक vector का resolution, I mean orthogonal resolution या फिर रेक्टेंगुलर रिजोल्यूशन किस तरीके से होता है, आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सो बेसिकली स्टूडेंट्स, जब हम किसी भी एक vector के रिजोल्यूशन की बात करते हैं तो vector के रिजोल्यूशन का मतलब होता है कि उस vector के दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट को फाइंड करना, राइट। लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम ऑर्थोगोनल या फिर रेक्टेंगुलर रिजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पे जितने भी vector होंगे उसके उन सभी वेक्टर्स के बारे में एक पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए वो ये है कि क्योंकि हम यहाँ पे ऑर्थोगोनल रिजोल्यूशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमेशा वो वेक्टर्स के जो कंपोनेंट हैं वो एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर ही रहेंगे। एंड क्योंकि यहाँ पे हम थ्री डायमेंशन की बात कर रहे हैं तो X axis, Y axis and Z axis के अलोंग बात करने वाले हैं। ओके, तो एक vector का रिजोल्यूशन वो भी थ्री डायमेंशनल की बात कर रहे हैं तो उसके जो भी कंपोनेंट हैं वो बेसिकली एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर होंगे एंड इसी को बोला गया है rectangular resolution of a vector in three dimensions. Okay students, तो चलिए अब इसको एक concept से समझते हैं और डायग्राम से समझते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो भी चीज़ लिखी हो डायग्राम को लेकर के एक्सप्लेन किया गया है स्टूडेंट्स। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं, बट चलिए मैं इस सब लिखी हुई चीज़ को डायग्राम से समझाता हूँ। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं कि X axis, Y axis and Z axis को लिया गया है। तो अब स्टूडेंट्स आप कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होंगे कि इधर एक्स एक्सिस क्यों नहीं लिया है, वाई एक्सिस इधर आना चाहिए था, जेड एक्सिस ऐसे आना चाहिए था। अगर आप चाहें तो सिंपली क्या कर सकते हैं, X axis, Y axis, Z axis ऐसे भी बनाएंगे तो ये रॉन्ग नहीं होगा, आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, ये एक्स एक्सिस हो गया, then this is suppose Y and this is Z. Okay, तो आप कहीं पे भी ले सकते हैं, ये आपका रिप्रेजेंट करने का तरीका है, आप कैसे भी लिख सकते हैं। ओके, तो फिलहाल हम इस डायग्राम पे फोकस करते हैं कि यहाँ पे देखते हैं कि ये एक्स एक्सिस से मान लेते हैं, ये वाई एक्सिस मान लेते हैं एंड ये जेड एक्सिस है। एंड हमको ये बात पता है स्टूडेंट्स कि तीनों ही एक्सिस जो हैं वो एक दूसरे के साथ म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, यानी कि इनके बीच में जो एंगल बनता है वो हमेशा 90 डिग्री ही बनता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे मान लेते हैं हमारे पास ये एक vector ए है। ओके, ये हमारा vector ए है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है वो vector ऐसा नहीं है, एक्चुअली vector इस तरीके से है। ओके, क्योंकि यहाँ से एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस तीनों ही कवर होने चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो अब उसको लिख तो नहीं सकते ऐसे, तो इसलिए हम यहाँ पे इस तरीके से बना ले रहे हैं। ओके, तो ये हमारा हो गया vector ए। ओके, इतना क्लियर है स्टूडेंट्स। अब देखिए इसके बाद क्या करते हैं हम, इस vector ए से अगर हम एक्स एक्सिस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे जो कि यहाँ दिखा नहीं पाएंगे, पर वाई एक्सिस पे दिखा सकते हैं, ये वाई एक्सिस पे है और ये जो बेसिकली है वो जेड एक्सिस पे है।
ओके, एक्स एक्सिस का इस डायग्राम में दिखा पाना मुश्किल होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो क्योंकि अब हम यहाँ पे ऑर्थोगोनल रिजोल्यूशन की बात कर रहे हैं तो हमको यूनिट vector की भी हेल्प लगेगी। तो ये बात हमने पढ़ के आए हैं कि एक्स एक्सिस के अलोंग जो यूनिट vector होता है वो आई कैप होता है, वाई एक्सिस के अलोंग जे कैप होता है एंड जेड एक्सिस के अलोंग के कैप होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो मान लेते हैं स्टूडेंट्स कि अब इस vector के जो हमको तीन कंपोनेंट मिलने वाले हैं वो कहाँ मिलने वाले हैं, वो हमको X axis, Y axis and Z axis के अलोंग ही मिलने वाले हैं, राइट। तो जो एक्स एक्सिस के अलोंग जो कंपोनेंट होगा वो ए एक्स vector होगा, ओके, वाई एक्सिस के अलोंग vector ए वाई होगा एंड जेड एक्सिस के अलोंग vector ए जेड होगा। इतना क्लियर है। अब देखिए, अब जब हम बात करते हैं इसकी यूनिट vector की, ओके, इसके यूनिट vector की बात करते हैं अलोंग द एक्स एक्सिस, तो उसके लिए होगा आई कैप। ओके स्टूडेंट्स, तो अब देखिए, तो ये जो ओ ए होगा, ये हमारा ओ ए क्या हो जाएगा, vector ए एक्स मान लेते हैं। ऐसे ही जो ये ओ बी है, जो ये ओ बी है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा vector ए वाई, एंड जो ये ओ सी है वो हो जाएगा vector A Z. Okay students, इतना क्लियर है। तो अब इस चीज़ को समझना बहुत जरूरी कि ओ ए तो ठीक है, चलिए vector ए एक्स है। अब देखिए आपने बोल दी ओ बी कितना है, ओ बी जो है हमारा कितना है, वो है vector ए वाई। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं क्या कि जो ये ए क्यू है, ओके, ये ए क्यू जो है वो ए क्यू भी कितना होगा, that is also the vector A Y. क्यों होगा, राइट। तो अब ये कैसे होगा, देखिए जब हम टू डायमेंशन की बात करते थे तो vector इस तरीके से था, तो उसका परपेंडिकुलर हम लोग एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में ड्रॉ करते थे। लेकिन यहाँ पे थ्री डायमेंशनल है, तो थ्री डायमेंशनल जो रेक्टेंगुलर ऑब्जेक्ट होता है वो क्या होता है, क्यूबॉइड होता है, ये आपको पहले से पता है, राइट स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे क्या करना होगा, आप सिंपली जो ये vector लिए हैं, ओके, ये जो vector लिए हैं, इस vector से सबसे पहले क्या करेंगे आप, ये एक्स एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे, जेड एक्सिस पे इस तरीके से कॉम्बिनेशन बनाएंगे एंड इसको लेते हुए आप जो है क्यूबॉइड बनाएंगे। सो क्वेश्चन इज कमिंग कि सर क्यूबॉइड बनाना बहुत टफ लग रहा है, तो चलिए मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे आप, ये एक vector ओ पी लेंगे, राइट। अब vector ओ पी से एक एक्स एक्सिस लेके जाइए यहाँ तक, आई मीन वाई एक्सिस और जेड एक्सिस यहाँ तक लेके आइए। फिर दोनों को देखिए थोड़ा थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा एक्सटेंड कर लेंगे। एक्सटेंड कर लिए स्टूडेंट्स, तो देखिए आपको इतना डब्बा मिल चुका है। अब यहाँ से यहाँ तक लेके आएंगे और यहाँ तक लेके आएंगे, तो अभी तक आपको ये डब्बा मिल चुका है। अब यहाँ से स्टार्ट करते हुए आगे लेके जाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे, तो इस तरीके से आपका ये बन जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। अगर मैं आपको बना के दिखाऊं तो इस तरीके से बना सकते हैं। सिंपली ये एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई, ये जेड एक्सिस हो गई। तो सबसे पहले क्या किया हमने, यहाँ पे vector ए लिए, इधर इस तरीके से ड्रॉ किए, यहाँ ड्रॉ किए, थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके आए, थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके आए। इस तरीके से सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे रेक्टेंगल बॉक्स बनाना है। उसके बाद ये थोड़ा सा आगे से है ना, यहाँ से फिर आप लेके जाएंगे आगे, यहाँ से यहाँ तक लेके आएंगे और यहाँ से इसको ज्वाइन करेंगे, इसको ज्वाइन करेंगे।
और इसको ज्वाइन करेंगे। तो इस तरीके से आपका जो है वो ऑर्थोगोनल शेप बन जाएगा, रेक्टेंगुलर शेप बन जाएगा, जो कि थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंट करता है इस वेक्टर के ऑर्थोगोनल रिजोल्यूशन के लिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं कि जितना वेक्टर ओ बी है, जितना ओ बी है उतना ही डिस्टेंस ए क्यू भी है, राइट स्टूडेंट्स। तो जो ओ बी है वो वेक्टर ए वाई है, तो ये जो ए क्यू है वो भी कितना हो जाएगा, वेक्टर ए वाई हो जाएगा। ऐसे ही जो ये ओ सी है, डी बी उतना ही हो जाएगा, और जितना डी बी है उतना ही पी क्यू होगा, राइट। तो इन सभी की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी वेक्टर ए जेड। तो क्वेश्चन आता है कि हमको एक्चुअली लेना किस में है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम जब बात करने वाले हैं वो एक्चुअली हम इस ट्रायंगल के लिए बात करने वाले हैं। ओके, जो ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे, इस ट्रायंगल को क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा जो है वो X axis, Y axis and Z axis तीनों को कवर कर रहा है। ये अगर आप थोड़ा सा इमेजिन करें तो ये उभरा हुआ हिस्सा ये एक्चुअली इस तरीके से यहाँ पे बाहर निकला हुआ है। तो यहाँ से एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस तीनों को ही ये कवर कर रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो उस कंडीशन में अगर हम वेक्टर एडिशन का लॉ अप्लाई करते हैं तो ये जो वेक्टर ओ पी है, ये इसके तीन जो कंपोनेंट हैं vector A X, vector A Y, vector A Z, इन तीनों को प्लस करने पे हमको मिल जाएगा वेक्टर ओ पी। ओके, तो अब बेसिकली स्टूडेंट्स आपको एक और कंफ्यूजन आ रहा होगा कि जो लाइन है ओ क्यू, ये ओ क्यू हमने लाइन बनाई क्यों है। हमारे पास वेक्टर ए था तो हमको ये एक लाइन की बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, इसका रीज़न मैं आपको समझाता हूँ। इस वेक्टर ए से आप इस वाई एक्सिस पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर पा रहे थे, राइट, और यहीं से आप जेड एक्सिस पे भी एक लाइन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर पा रहे थे, पर क्या आप एक्स एक्सिस पे दिखा सकते हैं क्या? नहीं दिखा सकते हैं। तो इसके लिए जितना एंगल पे ये है उतने ही एंगल पे हम नीचे लाइन बनाएंगे। तो यहाँ से हम इमेजिन करते हैं कि इसी वेक्टर का काम यहाँ पे रिफ्लेक्शन कर रहा है, क्योंकि हम डायग्राम में दिखाना चाह रहे हैं, ऐसा कोई रिफ्लेक्शन होता नहीं है, पर डायग्राम में दिखाने का तरीका होता है कि ये हमने एक बना लिए हैं वेक्टर उसके जितना, और यहाँ से आप ये एक्स एक्सिस पे जो है वो परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, एंड इसी वजह से हम इस ट्रायंगल को मेन फोकस करने वाले हैं। तो जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया स्टूडेंट्स की वेक्टर ए के जो तीन कंपोनेंट होंगे वो vector A X plus vector A Y plus vector A Z होंगे, तीनों को प्लस करने पे हमको वेक्टर ए मिलने वाला है। तो इसी तरीके से स्टूडेंट्स जैसे कि हमने आपको पिछले वीडियोस में यूनिट वेक्टर पढ़ा चुके हैं, जहाँ पे हमने बताया था कि अगर एक्स एक्सिस के अलोंग बात कर रहे हैं तो क्या होता है, वो आई कैप होता है यूनिट वेक्टर। तो यहाँ पे सिंपली लिखेंगे हम vector A X upon vector A X का मॉड्यूलेशन। अगर आपने हमारी यूनिट वेक्टर वाली वीडियो नहीं देखी है तो आपको वीडियो जरूर देखनी चाहिए। तो यहाँ से इस वेक्टर ए एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, I cap into A X. तो ए एक्स के बदले हो जाएगा A X into I cap, ऐसे ही A Y into J cap, ऐसे ही ए जेड वेक्टर के बदले A Z into K cap. अगर हमको ये चीज़ यूनिट वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो।
ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। तो अब यहाँ से चलिए सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो बेसिकली स्टूडेंट्स अब हमको निकालना क्या है, मैग्नीट्यूड निकालना है इस वेक्टर ए का। ओके, तो इस वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड कैसे मिलेगा आपको सोचना है। तो सबसे पहले देखिए कि ये एक ट्रायंगल लॉ के अकॉर्डिंग बात करते हैं। तो ट्रायंगल लॉ के according vector O Q plus vector Q P को प्लस करने पे हमको वेक्टर ओ पी मिलने वाला है। ओके स्टूडेंट्स, ट्रायंगल लॉ के अकॉर्डिंग, क्यों? क्योंकि इसकी डायरेक्शन जो है वो इस डायरेक्शन पे है एंड ये जो है वो इसी के पैरेलल था, राइट। तो इसके पैरेलल है मतलब कि डायरेक्शन आपको दिख रही है कि इस डायरेक्शन में है। तो अगर ट्रायंगल लॉ अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ये O P equal to O Q plus Q P vector. Okay, सभी वेक्टर में है, vector O P equal to vector O Q plus vector Q P हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। तो अब देखिए, अब यहाँ पे क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ट्रायंगल ओ पी क्यू, ये जो ट्रायंगल है ओ पी क्यू ये क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है। ये आपको अभी विजुअली नहीं दिख रहा है बट ये राइट एंगल ट्रायंगल ही होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीनों जो एक्सिस है, X axis, Y axis, Z axis जो है वो बेसिकली एक दूसरे के साथ तो 90 डिग्री बना ही रहे हैं, लेकिन ये जो वेक्टर है वो भी 90 डिग्री बना रहा है इनके साथ। ओके, तो इसलिए यहाँ पे ये जो एंगल बन रहा है वो एग्जैक्टली जो है ये ट्रायंगल जो है वो 90 डिग्री का होने वाला है। तो अब देखिए अगर हम यहाँ पे इस राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, ये ओ पी का स्क्वायर इक्वल टू ओ क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू पी का स्क्वायर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे एक और चीज़ है, हम क्यू पी का स्क्वायर को तो कुछ कर नहीं सकते हैं पर इस ओ क्यू के स्क्वायर को सॉल्व कर सकते हैं। उसको सॉल्व कैसे करेंगे, अगर आप ध्यान से देखें तो ये इधर आ रहा है एंड ये इधर जा रहा है, राइट। तो डायरेक्शन आपको समझ में आ रही है और इसकी डायरेक्शन इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन है। तो हम बोल सकते हैं कि जो वेक्टर ओ क्यू है वो किसके इक्वल होगा, vector O A plus vector A Q के। तो वही चीज़ आगे लिखी हुई है, ये आप देख सकते हैं कि O P square equal to O Q square plus Q P square, क्योंकि right angle triangle O P Q था। ओके, एंड यहाँ पे ओ क्यू स्क्वायर को हम लिख सकते हैं vector O A square plus A Q square. Okay students, तो इस तरीके से ओ पी क्या था हमारा, वेक्टर ए था, तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा एंड यहाँ पे ओ ए स्क्वायर है, ओ बी स्क्वायर है एंड क्यू पी स्क्वायर है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे इस डायग्राम में जो ए क्यू था, ये जो ए क्यू है वो ए क्यू किसके इक्वल है, ओ बी के इक्वल है, तो हम ए क्यू वेक्टर के बदले ओ बी वेक्टर या फिर ओ बी लिख सकते हैं। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे लिख दिए हैं। अभी ओ ए कितना था, ओ ए जो है ए एक्स है, तो A X square plus O B के बदले A Y square and Q P के बदले ए जेड स्क्वायर हो जाएगा। पर हमको ए स्क्वायर नहीं चाहिए, राइट। तो हमको क्या करना होगा, हमको इधर स्क्वायर हटाने के लिए स्क्वायर लेंगे तो इधर भी लेंगे, तो ये सिंपली क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए इक्वल टू, या फिर आप लिख सकते हैं कि वेक्टर ए का मॉड्यूलस, वही चीज़ है स्टूडेंट्स जैसे हमने बताया है कि वेक्टर ए का मॉड्यूलस जो है वो किसके इक्वल होता है, ए, तो आप ए लिख सकते हैं। तो ए इक्वल टू जाएगा under root A X square plus A Y square plus A Z square के। तो इस तरीके से हम जो है मॉड्यूलस निकाल सकते हैं इस वेक्टर का, इस three dimensional vector रिजोल्यूशन के लिए। अब हम बात करते हैं इनके यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन के लिए। तो यहाँ पे इनके three dimensional vector resolution के लिए इसका जो डायरेक्शन फाइंड की जाती है उसके लिए हमको यूनिट vector की हेल्प लेनी होती है। तो हमको पता है कि फॉर्मूला होता है दैट इज़ यूनिट vector यानी कि A cap equal to vector A upon vector A का मॉडुलस होता है। और vector ए की वैल्यू अभी हमने ऊपर बताया थे आपको यहाँ पर कि vector ए की वैल्यू कितनी है, ये है that is A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, right, upon अभी हमने ए की वैल्यू निकाले थे यहाँ vector ए के मॉडुलस की वैल्यू निकाले थे वो ये थी, तो under root A X square plus A Y square plus A Z square. इस फॉर्मूले से हम जो हैं इस vector resolution के लिए वो भी three dimension में हम इसकी डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।